प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज यानी 20 मार्च को भारत मंडपम में आयोजित स्टार्टअप महाकुंभ में भाग लिया। इस दौरान पीएम ने स्टार्टअप की ओर से लगाए गए प्रोडक्ट्स और इनोवेशन प्रदर्शनी को देखा। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए PM Modi ने कहा कि भारत दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा स्टार्टअप बाजार है, जिसे हमारे देश के युवा लीड कर रहे हैं। अब हम एआई तकनीक से जुड़े एक नए युग में हैं। मोदी ने कहा, मैं एआई की काफी मदद लेता हूं। जब चुनावी अभियान में भाषा की दिक्कत आती है तो मैं एआई का सहारा लेकर हर भाषा में लोगों तक अपनी बात पहुंचाता हूं।
मैं जरूर कहूंगा कि आप जी ट्वेंटी का ये डॉक्यूमेंट जरूर देखें आप, यानी किस लेवल पर हम चीज को ले गए हैं। अब हम AI technology से जुड़े एक नए युग में है और आज दुनिया इस बात को मान के चलती है कि एआई मतलब इंडिया का अपर हैंड रहने वाला है जी। ये दुनिया मान के चल रही है। अब हमारा काम है मौका नहीं छोड़ना है। और मैं ये म-, मुझे मैं भारी काफी मदद ले रहा हूं ये एआई की आजकल, क्योंकि मुझे मालूम है मुझे इलेक्शन कैंपेन में लैंग्वेज की सीमाएं आती है तो मैं एआई की मदद से तमिल में भी मेरी बात पहुंचा रहा हूं, तेलुगु में पहुंचा रहा हूं, उड़िया में पहुंचा रहा हूं। तो आप जैसे नौजवान ये काम करते हैं तो मेरा भी काम हो जाता है। पहले मैं देख रहा था कोई मुझे मिलता था तो एक जमाना था पहले ऑटोग्राफ मांगते थे, धीरे धीरे फोटोग्राफ मांगने लगे, अब सेल्फी मांगने लगे, अब तीनों मांग रहे हैं, सेल्फी चाहिए, फोटोग्राफ चाहिए, ऑटोग्राफ चाहिए। अब करे क्या? तो मैंने एआई वाली मदद ले ली। मैंने अपने नमो ऐप पर एक व्यवस्था खड़ी कर दी, अगर मैं यहाँ से गुजर रहा हूँ और कहीं पर एक कोने पर आपका आधा चेहरा भी आ गया तो एआई की मदद से आप निकाल सकते हैं, मोदी के साथ मैं खड़ा हूँ।
startup mahakumbh भारत का सबसे बड़ा और अपनी तरह का पहला स्टार्टअप आयोजन है, जिसमें देश भर के 2000 से ज्यादा स्टार्टअप, 1000 से ज्यादा इन्वेस्टर, 100 से ज्यादा यूनिकॉर्न, 300 से अधिक इंक्यूबेटर और एक्सेलरेटर अपने आइडियाज के साथ शामिल हो रहे हैं। इसके अलावा 3000 से ज्यादा सम्मेलन प्रतिनिधि, 10 से ज्यादा देशों के प्रतिनिधिमंडल, 3000 से ज्यादा भविष्य के उद्यमी और 50,000 से ज्यादा कमर्शियल विजिटर्स ने भाग लिया है।
स्पेस में 50 से अधिक सेक्टर्स में भारत के स्टार्टअप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और ऑलरेडी हमारे स्टार्टअप स्पेस शटल लॉन्च करने लगे हैं जी, इतने कम समय में।
साथियों, भारत की युवा शक्ति का सामर्थ्य आज पूरी दुनिया देख रही है। इस सामर्थ्य पर भरोसा करते हुए देश ने स्टार्टअप इकोसिस्टम निर्माण करने की तरफ अनेक कदम उठाए हैं। शुरुआत में इस प्रयास पर भरोसा करने वाले बहुत कम थे, जैसा मैंने प्रारंभ में कहा। हमारे यहाँ पढ़ाई का मतलब नौकरी और नौकरी का मतलब सिर्फ सरकारी नौकरी, यही सब था। और फिर जब देश ने स्टार्टअप इंडिया अभियान शुरू किया तो देश के युवाओं ने दिखा दिया कि वो क्या कुछ कर सकते हैं। आज भारत दुनिया का तीसरा बड़ा स्टार्टअप इकोसिस्टम है। 2014 में जहां देश में कुछ सौ स्टार्टअप भी नहीं थे, आज भारत में करीब सवा लाख रजिस्टर्ड स्टार्टअप्स हैं और इनसे करीब 12 लाख नौजवान सीधे तौर पर जुड़े हुए हैं। हमारे पास 110 से ज्यादा यूनिकॉर्न्स हैं। हमारे स्टार्टअप्स ने लगभग 12,000 पेटेंट्स फाइल किए हैं और बहुत सारे स्टार्टअप्स ऐसे हैं जो अभी तक वो पेटेंट के महत्व नहीं समझे हैं। मैं अभी भी मिल के आया, मैंने पहला ही पूछा, मैंने कहा पेटेंट हुआ क्या? नहीं, बोले प्रोसेस में है। मेरा आप सबसे आग्रह है उस काम को साथ साथ चालू ही कर दीजिए, क्योंकि आज दुनिया इतनी तेजी से बदल रही है, पता नहीं कौन कहां हाथ मार ले।
भारत मंडपम में इस कार्यक्रम के दौरान बिहार, राजस्थान, मेघालय, कर्नाटक और केरल सहित जीरोधा और National Bank for Agriculture and Rural Development NABARD शामिल है। कार्यक्रम का आयोजन Small Industries Development Bank SIDBI, Zomato और Export Credit Guarantee Corporation of India कर रहा है। startup mahakumbh में इस आयोजन के लिए उत्तर प्रदेश और राज्य पार्टनर स्टेट है। स्टार्टअप इंडिया भारत सरकार की एक प्रमुख इनिशिएटिव है। इसकी शुरुआत PM Modi ने 2015 में की। इसका उद्देश्य देश में स्टार्टअप्स और नए आइडियाज के लिए एक मजबूत इकोसिस्टम डेवलप करना है। इसके जरिए सरकार देश को आर्थिक विकास और लार्ज स्केल पर रोजगार के अवसर पैदा करना चाहती है। और फिलहाल अभी के लिए इतना ही। नमस्कार, मैं हूं परिधि रघुवंशी। खबरों के लिए बने रहिए Mradubhashi के साथ।